जाहिन दोस्तों स्वागत है आज की क्लास और आज की क्लास है सिंधू घाटी संभेता के MCQs की और इसमें हडपा संभेता के भी मैं क्वेशन्स को लेकर आया हूँ एक डॉक सपना सरकारी नौकरी का तो अभी देखते हैं आपकी कितनी तैयारी है MCQs क्वेशन्स में तो फड़ा फट लिगाएंगे questions पहला question आ चुका है हडपा की समाजिक विवस्ता कैसी थी हडपा की जो है समाजिक विवस्ता किस परकार की थी बताएं आप समतावादी थी या दास और श्रम अधारित थी रंग वर्ण अधारित थी या जाती अधारित थी तो बताएं options में से कोई एक answer है तो correct answer रहेगा वो है आपका A option यानि की समतावादी समतावादी थी क्या थी समतावादी थी हडपा सबेदा जो है समाजिक विवस्ता समतावादी थी हडपा की खुदाई में उच वर्ग और निमन वर्ग लोगों के मकान यानि की दोनों के जो की अमीर लोग और गरीब लोग उन सब के मकान मिले हैं हमें और परंतु उन में से कोई भी भेद भाव का साक्षे नहीं मिला है कि अमीर और गरीब का कि वो डिफरेंस करते थे और समाज में जो हैं लोगों का विभाजन परंतु भेद भाव नहीं था विभाजन मतलब समाज को ही ड कौन सी चीज सिंधू घाटी की खुदाई में वानिज जिक और आर्थिक विकास का घोतक है यानि कि चिन है आर्थिक विकास का मिटी के बरतन मोहरे नाव या घर आपके हिसाब से कौन है जो आधुनिक विकास के लिए यानि कि आधुनिक जो उनका आर्थिक विकास हुआ था वानिज्य रूप में इनके स्टेटिकल रूप में तो वो कौन था आपके हिसाब से कौन सी ऐसी चीज़े जिसे हम कह सकते हैं कि ये जो सिंदु सब्वेता थी वो एक वानजीक और आर्थिक विकासत को जो है वो शो करती थी जल्दी से अंसर कोमेंट कर सकते हैं और कोरेक्ट अंसर क्या रहेगा जल्दी से अपना अंसर कोमेंट करिएगा अंसर साथ में ही कोरेक्ट करिएगा साथ साथ में जी तो मैं सबसे पहले बता लेता हूँ अंसर रहेगा मोहरे क्या रहेगा मोहरे रहेगा B option सिंदु घाटी की सभेता में जो हैं मोहरे वानिजे और आर्थिक की घोशना करती है इनकी घोतक है इनकी परतीक है और 2000 से ज़्यादा जो मोहरे है वो हमें प्राफ्त हो चुकी हैं लगवग 1200 अकेले मोहन जोदरों से ही हमें प्राफ्त हुई थी मोहरे और अधिक तर जो हैं वो हमें काम मिली हैं सेल खड़ी में मिली हैं काम पर मिली हैं जी मोहरे सेल खड़ी में मिली हैं हमें ये मोहरे और 2000 से जादा है तो हम कह सकते हैं अंताजा लगाया जा सकता है कि तामबा राज्यस्थान की खेतरी नामक स्थानों से आयात किया जाता था और 10 जो है वो अफगानिस्थान किसे आयात किया जाता था next सवाल आ चुका है आपका कि भारत में सबसे पहले खोजा गया शहर कौन सा है भारत का पहला खोजा गया शहर आपके हिसाब से क्या होगा हडपा, पंजाब, मौन, जोदरो या सिंद सभी answer कमेंट कर दीजिएगा सभी answer कमेंट करिएगा भारत में सबसे पहले खोजा गया शहर कौन सा था, चार आप्शन्स है चार आप्शन्स है, कौन सा खोजा गया होगा answer कमेंट करते रहिएगा, answer साथ कमेंट करिएगा प्रट अंसर रहेगा वो है, A option हडपा, हडपा की जो खोज है, वो सबसे पहले हुई है याद रखना, और इसके लिए मैं आपको बढ़ा जता हूँ, 1921 में की गई थी, और इसको खोजा जो है, वो सिंदु घाटी सभेता में जो है, वो खोजे जाने वाला पहला शहर, शहर भी था हडपा ठीक है, और विश्व की प्राचिन सब्वेताओं में से भी एक ही है हडपा, और अब तक जो है, वो दो हजार से जादा स्थल जो है, वो खोजे जा चुके है जिनमें साथ, जो है महानगर की भी संग्या दी गई है अगरा सवाल जाने से पहले थोड़ी सी डीटेयल है हडपा सब्वेता की खोज जो है वो दयाराम सानी ने की है रावी नदी के तक पर है नूट करना है, आपने नूट्स बनाने है, मंटेंड करने है मोहन जोदोरो की खोज किस ने की है राखलदास बनर जी ने की है और सिंदू नदी के किनारे पर है चुंद्रोरो की खोज किस ने की है एम जी जुम मजुमदार ने की है सिंदू नदी के किनारे है धोला वीरा की जो खोज है आर एस विशिष्ट ने की है काली बंगन की खोज जो है एक घोश ने की है घगर नदी के किनारे है जिसे का प और बनवाली की जो खोज है वो R.S. विशिष्ट ने की है जो की प्राचीन नदी यानि की सर्स्वती के ही किनारे पर स्थित हैं, एक आपका सपना और हमारा सपना आपको स्लेक्ट कराने का, तो इसको ध्यान से आपने रिवाइज करना है और प्राचीन अगला लगाना है, प कौन सी खडपा की खुदाई में नहीं मिल पाई है, यानि की नहीं मिली है, जब भी पेपर दें तो ध्यान से दें, क्योंकि टिक गलत लग जाते हैं, टिक गलत लग जाते हैं, तो इसलिए आपने ध्यान से जो है इन कॉश्चन्स को लगाना है, तो correct answer रहेगा वो है, D option, शिखर रहित मंदिर, कोई भी मंदिर जो है उस वक्त शिखर से रहित, यानि की विदावर शिखर जो है वो नहीं मिला है, सभी शिखर में शैली में थे, D option रहेगी, विश्व का प्राचींतन नगरिय सभेता, जिसकी विशेष्टा के रूप में जो है, समकोन में काटती ठीके जी, और नगर का दो टीलों में भिभाजित हुआ है, जो कि पूर्वी टीला और दुर्ग रही था, और पश्च्मी टीला दुर्गी करन था, यानि कि दुर्गों से था भरा हुआ, और जल मिकासी के लिए उत्तम स्त्रोथ था, बहुत ही बड़िया मतलब उनकी, जो है, सिस्टेमेटिकली था, यह कह सकते हैं, वहाँ के शायर, और सिंदु घाटी के सभेता में ना तो किसी धरम का कोई साक्षे बिला है, और ना ही मंदिर जैसा कोई इमारत मिली है, कि हम बो बोलें कि मंदिरों के भी वो पूजा करते थे, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, और सवाल को अंसर दीजिए, हडपा सभेता कब खोजी गई, मैंने अभी अंसर दिया था आपको, बताएं अंसर दीजिएगा, A, B, C, D, चार आप्शन्स हैं, मैंने बताया था, राय बहादूर, साहनी के त्वारा यह खोजा गया है, बताओ बच्छो, कब कमेंट करो, कमे जा गया था, प्यार बेच्छो, बहुत बढ़िया, तो यह आपने याद रखना है, बनाए बहादूर, साहनी के दौरा जो है, 1921 में, खोजा गया था, पहला स्थाल है, अगला सवाल, सिंदू घाटी सभेता, आज ही हिंदू धरम के प्राचीन संस्कृती के बीच, जैवि कि पशुपती, इंद्र, देवी मा है, पत्थर, विरिक्ष, जानवर है, विश्णू और शक्ती है, शिव और शक्ती है, आपके हिसाब से कौन सा अंसर सही रहेगा, मैच करता हूँ अंसर बताना है आपने, कौन सा अंसर मैच कर रहा है, सिंदु घाटी सभेता आज, और आज की हिंदु धर्म प्राचीन संस्कृती से जुड़ा है, तो वो है हमारा पत्थर, विरिक्ष और जानवर, इनकी भी आज भी पूजा की जाती है, आपको पता है, पत्थर यानि की हमारे शिवलिंग के लिए ले सकते हैं, विरिक्ष य अभी भी कायम है, नेक्स्ट कोशन की तब चलते हैं, सिंदु सभेता का एक मातर स्थल जहां से कृत्रिम गोदी वाड़ा मिला है, कृत्रिम गोदी वाड़ा मिला है, अंसर कोमेंट करिएगा, गोदी वाड़ा मिला है, कृत्रिम कोमेंट करिएगा, तो correct अंसर रहेगा वो है लोथल में हमें ये गोदी बाड़ा मिला है और जो की लोथल है ये हमें इंडिया में मिला है ये एमदाबाद गुजरात में स्थित है A option correct है और ये 1962 पचपन के मध्धे जो है ऐसा राव निर्देशक थे उन्होंने इसकी खुदाई की थी और लोथ मिले थे जो की हमें क्या क्या अवशेश मिले थे अनागार पश्यों की हडियां तामबा काल्ची की मिट्टी के मन के और सोने के आभूशन शंक इंटों का बना हुआ ये सब हमें यहां से जो है गोदी वाड़ा में जो है वो प्राप्त हुआ है नेक्स्ट क्वेशन है हमारा निमलिकित में से पालतू जानवरों में से जो सिंदू सभ्यता का तेरा कोटा में अनुपस्थित था वो कौन सा है तेरा कोटा में हमें क्या नहीं मिला है भैंस भेड गाए या सूर प्राप्त अंसर रहेगा वो है आपका गाए वहां से हमें गाए का अपशेश नहीं मिला है क्योंकि जो सैधव शब्यता थी उसमें गाए आरेओं वो पशू के लिए आर्थिक जीवन का आधार थी इसलिए हमें वहां से नहीं मिला है उन जानवरों में पालतों में ठीके जी तो संबंद गाए से नहीं था क्योंकि गाए आरेओं का पशू वो आर्थिक जीवन का जो है वो आधार थी अगला सवाल आ जाता है सिंदु सब्वेता शहर जो बिना गड किला था वो कौन सा था जो बिना गड के था वो कौन सा किला था काली बंगन था मोहन जोद्रो था हडपा था या चंद्रोडो था तो इसका सही अंसर रहेगा वो है D option चंद्रो यानि कि D option मोहन जोद्रो के दक्षिन में ये 130 किलोमेटर दूरी पर है जो की 1934 में खोजा गया था कब खोजा गया था 1934 में खोजा गया था और किसके द्वारा खोजा गया था उसका नाम भी लिख लीजिएगा N.C. मुझमदार और 1935 में मैके के द्वारा भी जो है इसका उत्खनन हुआ यानि कि द्वारा से खनन हुआ और इसमें हमें मकान पक्की इंटों के बने होते थे इसमें ये मिले हैं सोचाले मिला है सनानागार मिला है आंगन मिला है आधी सब कुछ मिला है यहां से मोहरें आधी बहुत कुछ मिला है तो ये इसकी डिटेल है आपने याद रखनी है अगला सवाल सिंदू सभ्यता की विशेषता क्या थी सिंदू सभ्यता की विशेष्टा क्या थी प्रकृती की शक्तियों की पूजा करना वेवस्तित शहरी जीवन देहाती खेती या जाती अधारित समाज तो B option इसका correct option है वेवस्तित शहरी जीवन क्योंकि उस वक्त जो है सिंदू सभ्यता के लोग शहरी जीवन जो है वो रहते थे क्योंकि उनके घर पक्के बने हुए थे घर के बार नालियां बनी हुए थी और वो त्रिकोण नी थे और साथ में उनके घर के बार चौड़ी- के भी थी तो ये इसके लिए आपको मैं बता जेता हूं निकासी के लिए जैसे मैंने आपको बताया प्रॉपर वेवस्ता थी नेक्ट कोश्चन आजता है सिंदु सभीता के लोग में का मकान प्राय बना होता था वही अंसर आ गया है कि सिंदु सभीता के लोगों का घर किसका बना होता था तो correct answer आगया आया आपका पकी इंटों का बना होता था और ये जो इनके घर थे घर के बाहर साथ में ही बड़ी चोड़ी सड़क निकलती थी जो एक दूसरे को परस्पर कारती थी और इनके घर के जो दर्वाजे थे वो छोटी सड़क यानिकी पीछे की तरफ कुलते थे फ्र properly channelized थी नगरिये थी जिसकी पिशेष्टा के रूप में समकोन में कारती थी और नगर दो टीलों में विभाजी था और जल निकासी की भी विवस्ता यानि की नालियों की विवस्ता भी बहुत अच्छी थी अगला सवाल मानव द्वारा उपयोग किया गया पहला धातू बह हुई थी ताम्बे की खोज किस में हुई थी नप पाशान खाल में हुई थी तो B option correct है और सैधव और मुख्य रूप से ताम्र पाशान काल के दाएरे में भी इसे रखा गया है और सैधव सभेता के लोग जो है कांसे से भी परिशित थे जो कि सैधव तिन और ताम्बे को म सवाल में हुई है अगला सवाल देवी मा की पूजा किसे समंदित है आरे सभेता से या भूमद्य सागरिय सभेता से सिंदु घाटी की सभेता से या उत्तर वैदिक सभेता से साथ साथ में अपना अंसर दिते रहेगा तो कॉर्रेक्ट अंसर रहेगा वो है सिंदु घाटी की सभेता से जुड़ी है किस से जुड़ी है सिंदु घाटी की सभेता से सी ऑप्शन तो केरा कोटा में की जो है नारी की मूर्तियां मिली है तिक है यानि कि मात्र देवी की पूजा का संबंद सैधव सभेता से है और हरपा से मिली एक मूर्ती की गर्व के cin दिकलता दिखा दिखाया गया है और अधै यह भूमी की उर्भरकता की देवी माना गया है और मोहन जोद्रों में से एक कांसे की निर्टिकी की मूरती मिली है नाश्ती हुई एक मूरती मिली है next time, सिंदू घाटी की सब्वेता के मुख्य विशेश्टाएं थी, क्या विशेश्टाएं थी, नगर सब्वेता थी मद्धे पशान थी क्रिशक सभेता या पुरा पशान सभेता तो correct अंसर रहेगा वो है नगरिय सभेता थी ये बहुत ही established अच्छे धंसे थी तो ये आमने याद रखना है properly सू विवस्ती थी जैसे मैंने आपको पहले भी बताया पकी इंडो से बने हुए थे इनके मकान और प मोहन जोद्रो का सबसे बड़ा भवन कौन सा है मोहन जोद्रो का सबसे बड़ा भवन कौन सा था और आपको पता है मोहन जोद्रो जो है वो लरकाना सिंदू नदी के किनारे पर है जो की पाकिस्तान में स्थित है और इसकी जो खोज है वो 1922 में राखल दास बनर जी के दौ की गई थी किसके द्वारा की गई थी राखल दास बनर जी के द्वारा और यहां से ही इमारतों में अनागार का सबसे बड़ा भवन मिला है जो की याद खना है लरकाना पाकिस्तान ठीक है जी नेक्स्ट क्वेश्चन है निमलिखित विद्वानों मैंसे हडपा सभेता का स्व आड़ी बनर जी एकंगिंगम या द्याराम साहनी तो करेक्ट अंसर रहेगा वो है द्याराम साहनी ही इसका सही अंसर रहेगा बहुत ही बड़िया अंसर सभी कुमेंट करते रहिए हडपा की जो जानकारी है वो हमें चार्स मैसें ने 1826 में ही दे दी थी लेकिन 1922 में हडप साहनी के द्वारा की गई है और इन्हें ही खोज करता के रूप में जाना जाता है याद रखीएगा अगला सवाल काली बंगन स्थित है काली बंगन कहां पर स्थित है तो इसका सही अंसर रहेगा वो है राज्यस्थान काली बंगन जो है राज्यस्थान में कौन सी नदी के किनारे है घंगर नदी के नारे है कौन सी नदी के किनारे है घंगर नदी के किनारे है और इसकी खोज 1903 में ऐस घोश के द्वारा की गई थी जो मैंने आपको चार्ट बनवाए है उसी चार्ट से question पूछे जा रहे हैं आप उनको त्यार करें और अच्छे से दिमाग में लखे हैं हरपा वासी किस वस्तू के उत्पादर में अगरणी थे तो किस पे अगरणी थे यानि कि आगे किस के आगे थे तो सबसे जादा थे ये कफास के लिए अगरणी थे यह यानि कि कपास की खेती जो है बहुत अच्छे से करते थे और इनका जो मूल अधार था वो था क्रिशी जिसमें ये गेहूं, जों, खजूर, तर्बूज, मटर ये सभी कुछ लगाते थे फसलें हर प्रकार की फसल जो है वो इनोंने लगाई हुई थी ठीक है जी, नेक्ट आता है निमलिकित में से किस द्रव का उप्योग हडपा काल की मुद्राओं में मुख्य रूप से किया जाता था, टैरा कोटा का, कांसा का, तामबा का या लोहे का प्रकार कोटा, बहुत अच्छे से अंसर दे रहे हैं प्यारे बच्चे, ठीक है जी, अब संभवत है यह अफगानिस्तान के मार्ग में था और मेसोपोटामिया का भी इसको मार्ग कहते हैं, मेसोपोटामिया से मिली मोरें जिन पर महलुआ शब्द में जो हैं अंकित है और यह विपार के लिए प्रमान देता है, नेश्ट है, सिंदू घाटी सब्वेता का विशाल सनागार पाया गया है, कहां पे पाया गया है सनानागार, और यह आपको पता है, कहां पे पाया गया है, तो करेक्टा उप्शन रहीगी, मोहन जोद्रों में पाया गया है, कहां पे चारों और सीडी और कमरे मिले हैं और इस सनागार का जो प्रियोग है वो आम जनता के लिए विशेश आयोजनों पर ही किया जाता था ये मार्शल महौदे की ततकाली का विश्व का एक आश्चर जनक जो है निर्माण भी कहा गया है किस देश ने भारत से मोहन जोदरों के लिए प्रसिद निर्तक कन्या की प्रतिभाव बापस देने के लिए कहा है बंगलादेश, चीन, भुटान या पाकिस्तान मैं आपको बता दूँ कि ये पाकिस्तान इसका सही अंसर रहेगा डी आप्शन क्योंकि पाकिस्तान में ही सिंदू सभेता थी और मोहन जोदरों थे तो इसलिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है ठीक है तो ये आपने याद रखना है अगला है सबसे प्राचीन सभेता का नाम बताएं सबसे प्राचीन सभेता तो इसमें कोरेक्ट अंसर रहेगा मेसोपोटामिया की सभेता किसकी सभेता मेसोपोटामिया की सभेता भी आप्शन कोरेक्ट है तीक है और मेसोपटामिया शव्द जो है का यूनानी अर्थ है दो नदियों के बीच इराक की दजला फरात नदियों के बीच पड़ता है ये मेसोपटामिया कौन सा सिंदू घाटी सभेता का जो स्थल है वो पाकिस्तान में है पाकिस्तान में है लोथल है आलमगीर है या काली बंगन या हडपा पर सही अंसर रहेगा वो है हडपा डी ऑप्शन तो ये लोथल ये सभी के सभी सथल है आपने इनको ध्यान रख लेना नोट कर लेना है कौन कौन से हैं कुजरात में आता है भारत काली बंगन राजय़स्थान भारत में है आलमगीर मेरट उत्तर प्रदेश में हैं, ये सारे के सारे आपने दिमाग करें, नेक्स्ट आयाता है सिंदु घाटी सभेता की लिपी, लिपी के लिए जो है अभी बता देता हूँ इसका जो थोड़ा सा कुछ हुआ है, यहाँ पर अभी तक ये लिपी जो है ग्यात नहीं की गई है, सी आप्शन ही रहेगी, तो ये इसका सही अंसर रहेगा और आम तोर पर ये दाई से बाई और लिखी जाती थी, इस भाशा में लिखी जाती थी, नेक्स्ट आयाता है, मोहन जोदरो में सबसे बड़ा इमारत कौन सा था, तो वही क्वेश्चन फिससे आगया है, अनागार बी option ठीक है जी पहले भी हुआ था उसी को गुमा गुमा कर questions को अलग-लग way से पूछा जाता है अगला question है और last question है इस class का सिंदू सभ्यता का बंदरगा कौन सा है तो काली भंगन रोपड मोह जोदरो या कौन सा तो correct answer रहेगा लोथल बी option जो है वो सही option है और यह बंदरगा जो है बहुत प्रसित था और यहां एक गोदी वाड़ा यानि कि डॉक याहर भी भी हमें मिला हुआ है तो यह थे आज के सवाल जो की सिंदू घाटी सभ्यता के से जुड़े हुए थे कल नए सवालों के साथ लेकर आऊंगा नए topic के साथ तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिए जै हिंद जै भारत